Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाएँगे बिना प्याज लहसुन के शाही पनीर। आज का रेसिपी अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। जिन लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पास में बेल आइकन को क्लिक करिएगा नोटिफिकेशन के लिए। मैं जब भी नया वीडियो अपलोड करूँगी आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलते हैं, बनाना शुरू करते हैं शाही पनीर। अभी मीडियम साइज़ तीन टमाटर को बॉईल कर रहे हैं पाँच मिनट के लिए। टमाटर का प्यूरी बनाएँगे, इसलिए बॉईल कर रहे हैं। अभी 400 ग्राम पनीर लिए हैं 200 ग्राम का पैकेट है ये, दो पैकेट लिए हैं इस रेसिपी के लिए। अभी पनीर को ऐसे ही पीस में काट के रखे हैं प्लेट में। टमाटर जो बॉईल करके रखे थे अभी ठंडा हो गया है। टमाटर का ऊपर का जो छिलका है निकाल दिए हैं। 10 से 15 काजू लिए हैं। अभी एक मिक्सी जार में डाल देते हैं, एक पेस्ट बना लेंगे। अभी टमाटर और काजू का पेस्ट बना के एक बाउल में निकाल दिए हैं। अभी एक पैन में दो चम्मच घी डाल रहे हैं। आप घी के जगह पर बटर भी यूज कर सकते हैं इस रेसिपी में, नहीं तो तेल में भी बना सकते हैं। अभी चारों तरफ से थोड़ा सा घी को फैला देते हैं पैन में। अभी पनीर का पीसेस पैन में डाल देते हैं। दोनों साइड थोड़ा सा गोल्डन कलर फ्राई कर लेंगे। अभी दोनों तरफ से फ्राई हो गया है। अभी एक प्लेट में पनीर को फ्राई करके निकाल दिए हैं। अभी उसी पैन में ही हम बनाएंगे ये रेसिपी। आप चाहे तो कढ़ाई में भी बना सकते हैं। अभी एक चम्मच फिर से घी डाल दिए हैं पैन में। अभी एक प्लेट में थोड़ा सा जीरा, दालचीनी, चार से पाँच लौंग, दो इलायची और दो तेज़पत्ता रखे थे, अभी पैन में डाल दिए हैं। थोड़ा जीरा को चटकने के लिए छोड़ देते हैं। अभी जीरा चटक गया है। अभी जो टमाटर और काजू का पेस्ट बनाए थे अभी पैन में डाल देते हैं। अभी हल्दी पाउडर हाफ चम्मच, रेड चिली पाउडर हाफ चम्मच, आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा यूज कर सकते हैं। धनिया पाउडर हाफ चम्मच, जीरा पाउडर हाफ चम्मच। अभी स्वाद अनुसार नमक हाफ चम्मच डाल देते हैं। अभी सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। गैस फ्लेम स्लो में रख के दो से तीन मिनट के लिए मसाला को भून लेंगे।
अभी मसाला भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गया है। अभी क्रीम डाल रहे हैं। मेरे पास फ्रेश क्रीम नहीं था। मैं जो दूध का मलाई जो है, चार से पाँच दिन का दूध का जो मलाई रखा था फ्रिज में, उसको ग्राइंडिंग करके मैं यूज कर रही हूँ। दो चम्मच अभी मसाला में डाल दिया हूँ। आपके पास क्रीम होगा तो क्रीम यूज कर सकते हैं। अभी मसाला भून गया था। अभी एक बाउल पानी डाल रहे हैं ग्रेवी के लिए। अभी सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं थोड़ा। अभी इस ग्रेवी में मैं हाफ चम्मच चीनी डाल रही हूँ, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। कवर करके छोड़ दिया था ग्रेवी को बॉयल होने के लिए। अभी ग्रेवी बॉयल हो गया है, दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दिया था। अभी इसी टाइम पर जो फ्राई करके रखे हैं पनीर को अभी डाल देते हैं। अभी ग्रेवी में फ्राई करा हुआ सब पनीर को डाल दिए हैं। अभी पनीर में थोड़ा सा बॉयल आ गया है। अभी इसी टाइम पर एक चम्मच कस्तूरी मेथी को थोड़ा सा हाथ से मसल के डाल देते हैं ऊपर से। अभी गरम मसाला पाउडर हाफ चम्मच डाल देते हैं। अभी सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी कवर करके रख दिए थे दो से तीन मिनट के लिए। अभी देखते हैं। अभी हमारा शाही पनीर बन गया है। आप रोटी के साथ, चावल के साथ ये खा सकते हैं। आज का रेसिपी को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। फिर मिलेंगे मेरे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।